नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं आपके साथ पल्लवी वर्मा। देखिए, देश भर में चारों तरफ लोकसभा चुनाव की धुन है और अब तक दो चरणों के मतदान भी हो चुके हैं। बाकी पांच चरणों के लिए प्रत्याशी और राजनेताओं की भाग दौड़ जो है वो जारी है। और ऐसे में कल bihar के वैशाली लोकसभा सीट पर नामांकन दाखिल करने वाली वीणा देवी को लेकर रोचक जानकारी सामने आई है। देवी गहनों की शौकीन है तो वहीं एक रिवॉल्वर का लाइसेंस भी ले रखा है। संपत्ति के मामले में वो अपने विधान पार्षद पति दिनेश सिंह से भी आगे है। हालांकि अधिक संपत्ति के बावजूद वीणा देवी से इनकम टैक्स दिनेश सिंह देते हैं। वीणा देवी और उनके पति दोनों ही गहनों के शौकीन हैं। निवर्तमान सांसद वीणा देवी के पास 12 लाख के गहने हैं तो वहीं दिनेश सिंह 8 लाख के गहनों के मालिक हैं। लोजपा और कैंडिडेट वीणा की कुल संपत्ति सोलह दशमलव चालीस करोड़ की है तो वहीं पति दिनेश सिंह की संपत्ति पंद्रह दशमलव सत्तर करोड़ है। वीणा देवी सालाना आय में पति दिनेश सिंह से कई आगे है। शपथ पत्र में दी गई जानकारी के अनुसार वर्ष 22-23 में दिनेश सिंह की कुल आय पैंसठ लाख तो वहीं वीणा देवी की कमाई एक दशमलव अट्ठाईस करोड़ थी। दिलचस्प ये भी है कि कमाई में आगे वीणा देवी ने पिछले वित्तीय वर्ष में पचास सौ रुपए आयकर चुकाया है तो वहीं दिनेश सिंह ने उनसे अधिक आयकर आया होगा। निवर्तमान सांसद के नाम से एक रिवॉल्वर का लाइसेंस भी है तो वहीं उनके पति पिस्टल भी रखते हैं। वीणा देवी ने शपथ पत्र में बताया है कि नामांकन के वक्त उनके हाथ में कुल दो दशमलव अस्सी लाख कैश थे और उनके पति के हाथ में तीन दशमलव अस्सी लाख कैश थे। एनडीए कैंडिडेट वीणा पर तीन मामले दर्ज हैं, जिनमें दो सरकारी आदेश की और एक चुनाव में प्रावधान से अधिक खर्च का है। ये तीनों मामले फिलहाल कोर्ट में सुनवाई पर है। आपको बताते चले कि वैशाली लोकसभा सीट पर छठे चरण में चुनाव है और एनडीए का वीणा देवी का मुकाबला आरजेडी कैंडिडेट और बाहुबली मुन्ना शुक्ला से है। वहीं छठे चरण का चुनाव 22 मई को होना है।